जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, फिर से आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए बायोलॉजी फर्स्ट चैप्टर का objective question 43 से, और ये आज का हमारा तीसरा क्लास है। इसमें हमने आपको 1 से 20 तक बता दिया, फिर 21 से 42 तक बता दिया था। नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाकर देख लें। दोस्तों आपके एग्जाम में इससे बाहर एक भी objective question नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि इसमें सारा क्वेश्चन बैंक का objective है और साथ ही साथ इसमें आपको वो सभी क्वेश्चन मिलेगा जो एग्जाम में पूछा गया था और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाएगा। और आज का गुड न्यूज है कि अगर आप लोग क्वेश्चन बैंक करना चाहते हैं 2011 से 22 तक का सारा objective question, तो आप लोग हमें कमेंट करें। कम से कम 500 स्टूडेंट होना चाहिए, फिर मजा आएगा, गर्दा गर्दा उड़ाएंगे। चलिए दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। मानव हृदय में पाए जाते हैं तो कितने कोष्टक इससे पहले भी बताए थे, 4 वेसम या 4 कोष्टक भी कह सकते हैं। क्लियर। देखिए 44 नंबर में है, मानव रक्त के 100 ml में उपस्थित यूरिया की सामान्य मात्रा होती है, तो कितना होती है दोस्तों, 20 mg। कितना, 20 mg याद रखना है, उसके बाद कुछ नहीं। अगला, मस्तिष्क में विभिन्न सूचनाएं किस रूप में संचित होती है, तो आपको याद रखना है दोस्तों उद्दीपन। क्या याद रखना है, उद्दीपन के द्वारा सभी सूचनाएं मस्तिष्क में संचित होती है। चलिए आगे मेरे प्यारे दोस्तों, एक एक क्वेश्चन को रट जाइए, क्योंकि रामबाण है, गर्दा गर्दा उड़ा देना है एग्जाम में, बैठते ही क्वेश्चन बनाइएगा। देखिए अगला है कि वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं, तो क्या कहते हैं, नेफ्रॉन कहते हैं दोस्तों, नेफ्रॉन। क्लियर। आइए, इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है, आपको याद रखना है मधुमेह रोग होता है। ठीक, देखिए अगला है, वाष्पोत्सर्जन कैसी प्रतिक्रिया है, तो आपको याद रखना है भौतिक प्रतिक्रिया है। क्लियर। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नहीं है ये आपका नंबर है, बोर्ड एग्जाम का नंबर है। क्वेश्चन तो करते हैं लेकिन क्वेश्चन नहीं, ये तो नंबर ले रहे हैं आप। ठीक है। चलिए 49 नंबर को समझते हैं कि बोला है पादप में फ्लोएम संवाहक होता है, तो किसमें होता है, भोजन में होता है। क्लियर। चलिए, बिना मेहनत किए हुए कुछ नहीं होता है दोस्तों, एकदम मेहनत कीजिए, कंटिन्यू कीजिए, जारी रखिए मेहनत और एग्जाम में बैठकर आइए, अच्छा नंबर लाइए। ठीक है, तब मजा आएगा हमको भी और आपको भी। लार में निम्नलिखित में से कौन एंजाइम पाए जाते हैं, याद रखना है दोस्तों टाइलिन नामक एंजाइम होता है, वही पाया जाता है। आइए अग्नि, क्या लिखा है कि अग्नाशिक रस में निम्नलिखित में कौन एंजाइम पाए जाते हैं, तो आपको याद रखना है एमाइलेज एवं माल्टेज, एमाइलेज एवं माल्टेज। क्लियर? चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है उसको समझते हैं। बोला गया है कि भोजन का मुख्य रूप से अवशोषण होता है, किसमें होता है? किसमें होता है? इलियम में होता है। किसमें? इलियम में होता है। नहीं, सारा objective question लेकर आए हैं, आप लोगों को डरना नहीं है। कंप्लीट इसका तैयारी कर लीजिए, किसी भी बुक को नहीं भी पढ़िएगा तो भी आप एकदम मार कर आइएगा, ठीक है। 50 में 50 क्या इसमें आपको 42 क्वेश्चन बनाना होगा, 35 या 42 क्वेश्चन बनाना होगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में उत्पन्न होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? कार्बोज उत्पन्न होता है। क्लियर है? चलिए अब चौवन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन का मूल स्रोत क्या है? आपको याद रखना है क्या होगा? जल होगा। क्लियर? अगला, सांस लेने और छोड़ने को कहते हैं, सांस लेने और छोड़ने को कहते हैं श्वासोच्छ्वास। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, श्वासोच्छ्वास। देखिए दोस्तों जितना भी वेरी इंपॉर्टेंट बोलते हैं सभी याद करते चलिए। अगला क्वेश्चन, पित्त रस कहाँ से स्रावित होता है? पित्त रस कहाँ से स्रावित होता है? तो याद रखना है यकृत से स्रावित होता है। क्लियर? चलिए पूरा डोज लीजिए, रोज का डोज लीजिए और याद कीजिए। दोस्तों में शेयर भी दबा कर कीजिए तो फिर तो मजा आएगा, जब तक शेयर नहीं करिएगा मजा नहीं आएगा। श्वसन की क्रिया द्वारा निम्न में से किसका निर्माण होता है? तो याद रखना है ऊर्जा का निर्माण होता है। एक एक क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, गर्दा उड़ा दीजिए और एग्जाम में पूरा का पूरा नंबर लाइए, ये गारंटी है। पढ़ लीजिए ना, कहीं पर भी दिक्कत नहीं होगा। एक स्वच्छ मनुष्य में परिकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब होता है, कितना होता है? यानी कि ब्लड प्रेशर एक सौ बीस बट्टा अस्सी, एक सौ बीस बट्टा अस्सी आपको याद रखना है। क्लियर? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों दबाकर शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तंत्रिका तंतु की उत्पत्ति किस प्राथमिक ऊतक द्वारा होता है? किस प्राथमिक ऊतक द्वारा होता है? तो एंडोडर्म के द्वारा होता है, एंडोडर्म के द्वारा होता है। क्लियर? चलिए, हर हर महादेव, राधे राधे। मनुष्य में वृक्क एवं तंत्र का भाग है जो संबंधित है, किससे संबंधित है? तो उत्सर्जन से संबंधित है। क्लियर? अगला क्वेश्चन, पादप में जाइलम उत्तरदायी है, पादप में जाइलम उत्तरदायी है तो जल का वहन क्या होगा? जल का वहन। क्लियर? चलिए मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन को करते चलिए। बोला है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, वेरी इंपॉर्टेंट, मार दीजिए इसको, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है तो इसमें सभी हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश और उपरोक्त सभी। क्या मारना है? सभी। स्वपोषी पोषण के लिए जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसको स्वपोषी बोलते हैं, जैसे मनुष्य हो गया, सारा जीव हो गया, ठीक है।
जो भी खुद से भोजन बनाते हैं उसके लिए ये सभी जरूरी है। आज का लास्ट क्वेश्चन है कि पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है किसमें? तो कोशिका द्रव में, माइटोकॉन्ड्रिया में, हरित लवक में, केंद्रक में। तो दोस्तों इसका जवाब आप लोग कमेंट करके दीजिएगा। देखते हैं कि आप लोग को कितना याद है। अगर याद है तो कमेंट कीजिए, नहीं याद है तो फिर भी कमेंट कीजिए, हम इसका जवाब देंगे। तो दोस्तों आज का क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे। समाप्त करने से पहले हम बता दें कि दोस्तों आप लोगों के लिए बोर्ड एग्जाम से संबंधित सारा टिप्स लेकर आते रहते हैं, साथ ही साथ आपको क्वेश्चन आंसर करवाते हैं। अगर आप लोगों को किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, जो कुछ भी मटेरियल चाहिए, आप लोग हमें बेहिचक कमेंट कर सकते हैं। हम आप लोगों के लिए पूरा प्रयास करेंगे कि सारा मटेरियल दें और आप लोगों को एग्जाम तक कंप्लीट तैयारी कराएं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो जरूर चैनल सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ हो सके तो दोस्तों में शेयर करिएगा। तो दोस्तों मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।